हाय एवरीवन, सो कैसे हैं आप सभी लोग। आप लोग का चारों शिफ्ट का पेपर हो चुका है और यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे छोटा सा कि चारों शिफ्ट में आपकी कौन सी शिफ्ट कैसे थी, किस शिफ्ट में क्या मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट था जिसकी वजह से वो शिफ्ट हार्ड हुई या फिर वो शिफ्ट ईजी हुई। क्योंकि पेपर में देखो क्या क्या आया था ये आपने देख लिया होगा दिन भर में। मैं आपको सीधी बुनते के बाद बताऊंगा कि कौन सी शिफ्ट टफेस्ट थी, पेपर का लेवल लास्ट ईयर से कैसा था और क्या अटेम्प्ट आपने अच्छे की, किए हैं तो वो अच्छा माना जा सकता है, आप सेफ अपने आप को रख सकते हो और मेंस की तैयारी स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, देखिए मैंने अपने चैनल पे एक पोल भी कंडक्ट करवाया था। उस पोल के हिसाब से आप देखो तो चार लोग आ, मतलब चार पोल थे और जनरली आप देखोगे कि उसमें होता क्या है कि आ, हर पोल में sixty seven, sixty seven, sixty five percent लोग ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ चेक करते हैं पोल को, रिमेनिंग थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट लोग रियल में जो पेपर देते हैं वो अटेम्प्ट करते हैं। उसके बाद मैंने कुछ यहाँ नंबर लिख रखे हैं, वो नंबर भी आपको समझाऊंगा। पहले बात करते हैं चारों शिफ्ट के करके। आपका जब पेपर का दिन में शुरुआत होती है, शिफ्ट वन की बात करें, शिफ्ट वन का पेपर आपका काफी इजी आता है। मतलब जैसे RRB Clerk का पेपर होता है, क्योंकि RRB Clerk का पेपर ये माना जाता है कि सारे बैंकिंग एग्जाम में सबसे ईजीएस्ट पेपर होता है, तो पेपर में कुछ वैसा ही था। क्यों? पंद्रह सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन आए थे तो मैथ्स में लोगों को क्या हुआ, जल्दी करने का मौका मिला, फास्ट करते रह गए। इनइक्वालिटी अच्छे खासे नंबर्स में आए थे, लोगों ने इनइक्वालिटी अटेम्प्ट की, तो उससे क्या हुआ, फर्स्ट शिफ्ट काफी ईजी रही। और जो मैं एवरेज अटेम्प्ट देख रहा था वो सबके 73, 74, 75 से ऊपर थे। तो यहाँ पे आप जब पोल देखोगे मेरा, तो जो 35% बच्चे ने पोल अटेम्प्ट भी किया है उसमें से 18% तो वो 75 से ऊपर अटेम्प्ट कर रहे थे। उसके बाद आपके आती है quant second shift. Second shift में क्या होता है कि क्वांट थोड़ा सा वहां पे टफ मिलती है हमको as compare to shift one. Tough का मतलब ये नहीं बहुत टफ, मॉडरेट थी बट शिफ्ट वन के कंपैरिजन में, क्योंकि सिंप्लीफिकेशन के आपके पांच क्वेश्चन कम हो गए, आपकी एक डीआई ऐड कर दी गई। तो बहुत लॉजिकल चीज है कि जैसे मान लो आपको जहां ज्यादा सिंप्लीफिकेशन मिल रहा है वहां पे सिंप्लीफिकेशन क्या होता है कि दो मिनट में हो जाता है पांच नंबर का, लेकिन वहीं पे अगर कोई डीआई आई तो वो आपकी ऑब्वियसली आपका पांच से छह मिनट खाएगी, तो इसलिए ये थोड़ा सा लेंदी हो गई थी यहाँ पे मैथ्स। तो सेकंड जो शिफ्ट थी वो थोड़ा सा कंपेरेटिवली टफ हो गई हमारे शिफ्ट वन से। फिर आपकी थर्ड शिफ्ट आती है। थर्ड शिफ्ट क्या होती है, अभी तक की जो हम लोग देख रहे थे इन सब में लगभग टफेस्ट शिफ्ट बन रही थी। प्रॉब्लम ये हो गई, एक तो आपका रॉन्ग नंबर सीरीज आया, तो रॉन्ग नंबर सीरीज जो था पहली बात तो चलो होता भी इजी तो हो जाता लोगों से, थोड़ा टाइम टेकिंग था, वो वहां पे टाइम ले रहा था। दूसरा हम देखें यहाँ पे जो केसलेट आया था, मतलब केसलेट डीआई चलो लोगों ने बनाई, उसमें क्या है बड़ा सा डीआई बनाया और सिर्फ तीन क्वेश्चन निकले, ठीक है, तो क्या हुआ वो आपका टाइम खा जाता है। तीसरी प्रॉब्लम यहाँ पे हुई, तो यहाँ पे मैथ्स में ये प्रॉब्लम थी। तीसरा प्रॉब्लम यहाँ पे ये छोटा था कि जो आपका पजल था, नो डाउट रीजनिंग ईजी थी, लोग कर रहे थे अटेम्प्ट, लोगों ने मैंने देखा जो थर्ड शिफ्ट में था पैंतीस छत्तीस अटेम्प्ट कर रहे थे, लेकिन एक पजल थी जिसमें सत्रह लोग का बैठाना था, ठीक है, अरेंजमेंट था। अब सेवनटीन लोग का ये जो पजल बैठाने वाला था ये आपका टाइम ले रहा था, तो यहाँ पे क्या हुआ, ये पजल आपकी लेंदी हो गई थी थोड़ा सा, तो लेंदी होने से ये आपका टाइम कंज्यूम कर गई। जहां पे लोग रीजनिंग में फर्स्ट शिफ्ट में बीस मिनट के अंदर खत्म कर रहे थे, वहां पे थर्ड शिफ्ट में रीजनिंग में लोगों को टाइम लग रहा था बाईस से तेईस चौबीस मिनट तक लग रहा था। तो अगर आपका रीजनिंग में टाइम गया, ऊपर से आपका मैथ्स में रॉन्ग नंबर सीरीज वगैरह आया, तो वो आपका टाइम भी खाएगा। तो थोड़ा सा हमको थर्ड शिफ्ट इसलिए देखने में टफ मिली। और जो थर्ड शिफ्ट में एवरेज अटेम्प्ट भी थे वो हमने देखा कि सबसे कम थे। आप अगर पोल को जाके चेक करोगे तो पोल में आपको ये दिखेगा कि जो 35 परसेंट थर्टी फोर परसेंट जो बच्चे अटेम्प्ट किए हैं पोल को, जो मतलब चेक नहीं कर रहे थे, उसमें सिर्फ 11 परसेंट बच्चे ऐसे हैं जो कि 75 से ऊपर करके आए हैं, जिसमें से थोड़ा सा कभी ऐसा होता है कि लोग तुक्का मार देते हैं, झूठ बोल देते हैं, लेकिन हम मन मान के भी चल रहे हैं दस बारह परसेंट लोग ही सिर्फ ऐसे थे जो कि 75 से ऊपर जा पा रहे थे। तो यहाँ पे जिन्होंने बहुत अच्छे से मेहनत किया होगा, जो बहुत फास्ट सब कुछ किए होंगे, सब कुछ टाइम से किए होंगे, वही एस कर पा रहे हैं थर्ड शिफ्ट में। फिर आती है आपकी लास्ट शिफ्ट, फोर्थ शिफ्ट। अब फोर्थ शिफ्ट में ये डिस्कशन हो रहा है कि वो टफेस्ट थी, थर्ड से टफर थी, बट ऐसा कुछ नहीं है, थर्ड से तो ठीक ही था, था टफ थी ऑब्वियसली, सेकंड से भी ज़्यादा टफ थी। यहाँ पर प्रॉब्लम ये हुई कि रीजनिंग आपकी ठीक आई थी, लेकिन रीजनिंग में एक ऐसा सर्कुलर अरेंजमेंट वाला जो आपका क्वेश्चन था, वहाँ पे ऐसा हो रहा है कि आप लोग मुझे कमेंट बताना कि शायद आपका जो एक दो क्वेश्चन थे उनके आंसर मैच नहीं कर रहे थे, I don't know, ऐसा आप कमेंट में मैं देख रहा था। Uh, उसके बाद यहाँ पे जो मैथ्स थी, मैथ्स ऑब्वियसली टाइम टेकिंग थी। मैथ्स में आपको साफ साफ बताऊँ, यार फर्स्ट शिफ्ट को छोड़ के तीनों शिफ्ट में मैथ्स आपका टाइम ले रही थी, और ये मैथ्स के साथ हमेशा ऐसा होता है, ये ऐसा नहीं कि इस बार नया हो रहा है, हर बार मैथ्स में यही प्रॉब्लम होती है, क्योंकि ऑब्वियसली हम अर्थमेटिक की इतनी फास्ट प्रैक्टिस करते नहीं है, अर्थमेटिक में हमारा टाइम खा जाती है, ठीक है। तो ये था ओवरऑल एनालिसिस। अब ये जो चार्ट था, ग्राफ को आप जाके देखना पोल को, तो वहां पे आपको सिंपली सिंपल साफ साफ मिल जाएगा कि जो आपका फर्स्ट शिफ्ट था वहां पे 75 से ऊपर सबसे ज्यादा अटेम्प्ट हुए हैं। उसके बाद आपका देखा जाए कि जो आपका सेकंड शिफ्ट था वहां पे लगभग 14 15 परसेंट पंद्रह परसेंट बच्चों ने आपका 75 से ऊपर अटेम्प्ट किया है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है फोर्थ शिफ्ट, जहां पे अटेम्प्ट थोड़ा सा अच्छे थे, और लास्ट में आता है थर्ड शिफ्ट, जहां पे सबसे कम अटेम्प्ट हुए हैं। तो अगर थर्ड शिफ्ट से आप बिलोंग करते हैं तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा नॉर्मलाइजेशन होगा, also in case of fourth shift. और थर्ड शिफ्ट या फोर्थ शिफ्ट में अगर आपके अटेम्प्ट 70 टच भी कर रहे हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन कई लोग यहाँ पे ये बोलेंगे सर मैं सिक्सटी सिक्सटी टू अटेम्प्ट हैं, तो ऑब्वियसली यार sixty sixty two attempt RRB clerk के पेपर में नहीं चल पाएंगे, कितना भी टफ पेपर हो, लेकिन इतना भी टफ नहीं था कि सिक्सटी सिक्सटी टू की एक्सेप्टेंस हो, ठीक है। तो पेपर का जो लेवल था, अगर मैं हार्डेस्ट टू ईजिएस्ट में आ, उसको रखने की कोशिश करूं तो थर्ड सबसे हार्डेस्ट थी, देन फोर्थ एंड सेकंड। अब उनको चाहे इक्वल कर दो, जैसा भी करना है कर दो, लेकिन फोर्थ थोड़ा सा ज़्यादा सेकंड से वो थी, टफ थी, और फर्स्ट वाली आपकी ईजिएस्ट शिफ्ट थी। ओवरऑल एक चीज़ और यहाँ पे देखेंगे कि जो लास्ट ईयर से पेपर था वो लास्ट ईयर के कंपेरिजन में थोड़ा सा टफ था, फर्स्ट शिफ्ट को छोड़ के बता रहे हैं, सेकंड थर्ड फोर्थ की बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये अब बहुत सारे कॉमेंट थे इस तरह के जो हमारे अभी स्टूडेंट्स लोग हैं, तो एस्पिरेंट लोग का ये कहना था कि जैसे लास्ट ईयर जो पेपर अटेम्प्ट करके आए थे सेम तरह का पेपर, तो वहां पे वो 75 अबव अटेम्प्ट कर रहे थे, 76 अटेम्प्ट करके आ रहे थे। इस बार क्या हुआ, उनका इवन प्री भी निकला था, इस बार क्या हुआ कि वो 64, 67, 68 तक ही अटेम्प्ट कर पा रहे थे, ठीक है, थर्ड शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट में। तो थोड़ा सा यार देखने को मिल सकता है कि लास्ट ईयर से कट ऑफ थोड़ा डाउन आएगी, लेकिन स्टिल I am saying लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं, तो ऐसा नहीं है कि कट ऑफ बहुत डाउन आ जाएगी। लास्ट ईयर कट ऑफ अगर अब चूंकि इसमें क्या होता है कि हर स्टेट की अलग अलग कट ऑफ जाती है, तो किसी में 78, 79 ऐसे जाती थी, तो इस बार थोड़ा सा कम होगी 76, 77। तो लास्ट ईयर से कट ऑफ अगर गिरेगी भी तो बहुत मीगर अमाउंट होगा, वन और टू मार्क्स का ही होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर ये कि थर्ड और फोर्थ शिफ्ट में नॉर्मलाइजेशन होगा, तो उसके लिए डरने की जरूरत नहीं है। तीसरा, आपको अभी क्या करना है, जैसे मान लो कि RRB Clerk की तैयारी आप लोग कर रहे थे, तो अभी आप पढ़ते रहो, फिर से वही बात, जिन्हों जिनका थर्टीन को है, जिनका फोर्टीन को है, बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। RRB Clerk का पेपर ऐसे ही आता है, थोड़ा सा समझ लो बस मॉडरेट लेवल का पेपर आया जो कि होना था, ठीक है।
वो थर्ड थर्ड शिफ्ट के केस में हुआ है। तो यार ऐसी कोई बात नहीं है, ये होता है तो ये सबके लिए होता है। मैंने कई बार बोला है कि अगर कोई शिफ्ट का पेपर टफ आ गया तो उसमें सब लोग गिरते हैं, यहाँ पे सबके अटेम्प्ट्स कम हो गए थे, ठीक है, सबकी ये प्रॉब्लम थी कि पजल बनाने टाइम लग रहा था, रॉन्ग नंबर सीरीज टफ थी तो टाइम टेकिंग था, ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। और दूसरा, जिनका अटेम्प्ट थोड़ा सा कम है तो फिर मैं बोलूँगा कि आप RRB PO की तैयारी करो, क्योंकि अच्छे लेवल की आप तैयारी कर ही रहे हो, साथ में इस समय RRB PO पे अच्छे से फोकस करो। क्यों? क्योंकि आप जब पीओ की आरआरबी की तैयारी कर रहे हो तो आपका साथ में आरआरबी क्लर्क की तैयारी भी हो ही रही होगी, ठीक है। अब आप टाइमिंग का देख लेना कि आपका कब पेपर है, उस हिसाब से आप अपना मेंस का लेके चलना है, आपको नहीं लेके चलना है, लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा कि आपको तैयारी भी नहीं छोड़नी किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे, आपका पेपर कैसे भी हुआ हो। और just hope for the best और नॉर्मलाइजेशन होगा। एंड that was मेरा ओवरऑल रिव्यू। मैं सुबह से ट्रैक कर रहा था चीज़ों को, बट थोड़ा सा काम में बिजी हो गया था। और I hope इससे कुछ हेल्प मिली होगी। आप लोग जाके पोल देखिए, और पेपर के लिए जिनका तेरह और चौदह को है, ऑल द बेस्ट। बीच में राखी भी आएगी, अपने फेस्टिवल को एंजॉय कर लीजिए आराम से। टाटा, बाय बाय।